नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar में इन दिनों सरकार पुलों का जाल बिछाने का काम कर रही है। इसी कड़ी में Bihar सरकार की योजना अनुसार Veerpur Bihpur NH 106 पर 15 December से नदी पर पुल निर्माण का काम शुरू हो जाएगा, जिसके बाद जून 2024 तक परियोजना को पूरा करने का काम किया जाएगा। हालांकि इस पुल निर्माण के काम में कोई देरी नहीं आने का अनुमान है, क्योंकि अक्सर यह देखा गया है कि भू अर्जन से संबंधित कई सारी जानकारियां निकल करके सामने आती रही है, लेकिन वर्तमान में भू अर्जन से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, जिसके बाद ही अब उम्मीद यही जताई जा रही है कि Madhepura जिले के Phulaut से Bhagalpur के Bihpur तक बनने वाले NH 106 के missing link का निर्माण 15 December से शुरू हो जाएगा, जिसकी जिम्मेदार मुंबई की एफकॉन्स इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड कंपनी को दी गई है। अब अनुमान ये है कि इसके निर्माण पर एक करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसकी लंबाई 28.91 किलोमीटर होगी। साथ ही कोसी नदी पर 6.93 किलोमीटर लंबा पुल बनेगा। निर्माण कार्य पूरा होने के बाद 10 साल तक संवेदक द्वारा पुल की देखरेख की जाएगी। साथ ही कार्य की निगरानी एनएच डिवीजन खगड़िया और Madhepura करेगी। 21 सितंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने missing link निर्माण की आधारशिला वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रखी थी। विश्व बैंक ने 136 किलोमीटर लंबे Veerpur Bihpur NH 106 के निर्माण का खर्चा 2002 में उठाया था। वीरपुर से Phulaut तक सड़क निर्माण कराने के बाद विश्व बैंक ने अपना हाथ खींच लिया, जिसके कारण 30 किलोमीटर तक सड़क और पुल निर्माण कार्य रुक गया था। एनएच और एनएचएआई को काम मिलने का इंतजार है। काम मिलते ही काम शुरू हो जाएगा। सुल्तानगंज से अगुवानी घाट के बीच गंगा नदी पर उच्च स्तरीय पुल और पहुंच पथ निर्माण के संबंध में Bihar राज्य पुल निर्माण निगम खगड़िया वरीय परियोजना अभियंता ने बताया है कि इस परियोजना में भू अर्जन से संबंधित कोई समस्या नहीं है। पहुंच पथ का काम प्रगति पर है। घोघा पंजवारा एसएच चौसठ पथ निर्माण को लेकर जिला भू अर्जन पदाधिकारी द्वारा बताया गया है कि भू अर्जन के क्रम में मुआवजा भुगतान की कार्रवाई की जा रही है। Bihar state road development corporation limited के अभियंता और भूमि सुधार उप समाहर्ता कहलगांव को आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश भी दिया गया है ताकि उक्त परियोजना पूरी हो सके। इसको लेकर हाल ही में भूमि सुधार उप समाहर्ता कहलगांव ने भी इस मुद्दे पर अपनी जानकारी दी है। साथ ही साफ किया था कि सभी संबंधित रैयतों को नोटिस निर्गत किया जा चुका है और जल्द ही भू अर्जन की कार्रवाई पूरी कर ली जाए। जिलाधिकारी ने अपर समाहर्ता को इस बाबत निर्देश दिया था कि इस कैंप का आयोजन कर उक्त काम को पूरा किया जाए। विक्रमशिला सेतु के समानांतर फोर लेन पुल और पहुंच पथ के संबंध में भी हाल ही में काफी जानकारियां निकल करके सामने आई है, जिसके तहत ये बताया गया है कि पूर्व में निर्धारित अलाइनमेंट में परिवर्तन होने के कारण मंत्रालय स्तर पर निर्णय लिया जाना है। निर्णय लेने के बाद अविलंब काम शुरू किए जाने को लेकर जरूरी और आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। इसको लेकर जिलाधिकारी ने भी संबंधित अभियंता को निर्देश जारी कर दिया है और बताया है कि विभाग और मंत्रालय से समन्वय स्थापित कर नियमानुसार आवश्यक कार्रवाई सुनिश्चित करने की बात कही गई है ताकि विक्रमशिला सेतु के समानांतर फोर लेन पुल और पहुंच पथ के निर्माण में तेजी लाई जा सके।
इसके साथ ही उपकारा के लिए भी अधिसूचना जारी कर दी गई है। कहलगांव अनुमंडल में उपकार के निर्माण के संबंध में अब जिला भू अर्जन पदाधिकारी की तरफ से जो जानकारी दी गई है उसके अनुसार उक्त परियोजना के 15 एकड़ भूमि के अर्जन की जरूरत है। वहीं Godda Pirpainti new busy rail line परियोजना के अलाइनमेंट फाइनल होने तक कोई व्यय नहीं किए जाने के संबंध में अधियाची विभाग द्वारा ससूचित किया जाएगा। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।